नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एप्टेनिया का प्लांट। इसे Baby Sunrose बोलते हैं और इसके नाम से ये बहुत पॉपुलर है। दोस्तों, Baby Sunrose देखिए गुलाब जैसा इसमें फूल आता है और सनलाइट में चलता है, इसीलिए इसका नाम Baby Sunrose है। और ये एक सकुलेंट प्लांट है, तो इसके केयर के बारे में और इसके प्रोपागेशन के बारे में ये मई का तीन तारीख हो गया है और गर्मियों में ये बहुत सारा फूल देता है, इसका ग्रोथ टाइम रहता है। तो इसका cutting दोस्तों आप लगाना चाहिए अप्रैल में। अप्रैल में अगर आप इसका cutting लगाते हो तो बहुत बढ़िया रहता है और cutting के थ्रू ये बहुत आसानी से बन जाता है। अगर आप नर्सरी से एक भी प्लांट लाते हो तो cutting से आप बहुत सारा बना लेते हो। जो देखिए मेरा तीन चार जगह पे है ये प्लांट और ये दोस्तों नर्सरी में रहता है। इसका प्राइस 80 से लेके 120 रुपया तक। और ये परमानेंट प्लांट है तो एक बार आप लाते हैं तो सालों साल चलता है। और ये Hanging basket के लिए एक बढ़िया प्लांट माना गया है क्योंकि नीचे झुका हुआ ये रहता है और पॉट को कवर कर देता है। और इसका पत्ता भी देखिए बहुत चमकदार रहता है और पूरा प्लास्टिक जैसा आपको दिखेगा। फूल ना भी खिले तो इसका पत्ता दोस्तों बहुत प्यारा लगता है और ये खासकर फूल देता है आपका स्प्रिंग टू समर। तो ये इसका ग्रोथ टाइम है, अभी आप नर्सरी से इसे बाय करके ला सकते हैं। पॉटिंग मिक्स के अगर हम बात करें तो दोस्तों सकुलेंट को जैसा पॉटिंग मीडिया चाहिए इसको भी वैसा चाहिए। इसे प्योर मिट्टी में मत लगाइए और जहाँ पे पानी होल्ड करके रखता है ऐसे मीडिया पे मत लगाइए। यहाँ पे अगर आपका मिट्टी पानी को होल्ड करके रखता है तो वहाँ पे आप बालू मिला सकते हैं और सैंडी सॉइल और गोबर का खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट रेशियो आप ले सकते हैं एटी ट्वेंटी का। ट्वेंटी परसेंट आप लीजिए वर्मी कंपोस्ट या सड़ा हुआ गोबर का खाद और एटी परसेंट ले सकते हैं आप बालू मिट्टी। अगर आपके नॉर्मल गार्डन सॉइल है तो वहाँ पे थर्टी परसेंट बालू मिला सकते हैं, फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल लेके। तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और ज़्यादा पानी ये रिक्वायर नहीं करता है दोस्तों। ड्रोट टॉलरेंस वाला प्लांट है, सकुलेंट वेराइटी है और इसका पत्तों में भी पानी स्टोर होके रहता है। तो अगर आप समर में एक दो दिन पानी नहीं भी देते हो इसे तो ये कुछ नहीं होता है, लेकिन मुरझा जाएगा ये और फिर जब आप पानी देंगे तो फिर फ्रेश हो जाएगा। और इसमें देखिए ये पिंक कलर का फूल आता है और फूल भी बहुत प्यारा दिखता है, बहुत सारा फूल आता है दोस्तों। ये देखिए बड्स बनना शुरू हो गया है इसमें। और फर्टिलाइज़र अगर आप इस टाइम में देते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है। आप सीवीड एक्सट्रैक्ट का लिक्विड या फिर जाइम दे सकते हैं। और अगर ये सब नहीं है तो एन पी के उन्नीस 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 को डाइल्यूट करके एक लीटर पानी में बस एक चुटकी डाल के उस पानी को आप दे सकते हैं। ये बस आप बीस पच्चीस दिन में एक बार करेंगे तो काफ़ी है, ज़्यादा फर्टिलाइज़र इसे चाहिए नहीं। और पूरे समर ये आपको फूल देने वाला पौधा है दोस्तों। और मेन बात है ये परमानेंट है, पेरिनियल प्लांट जो बोलते हैं, एक बार आप लाते हैं तो सालों साल आपके पास चलता है और बहुत पॉपुलर हाउस प्लांट भी है।
आ, पानी ही इसका दुश्मन है दोस्तों। अगर आपके पॉट में पानी ठहरता है या फिर आप ज़्यादा ओवर वाटरिंग करते हो तो ये ऐसा सड़ जाता है, इसका रूट गल जाता है। तो पानी ज़्यादा नहीं देना है आपको, जब गमले का ऊपरी मिट्टी सूख जाए तभी आपको पानी देना है। और ये सनलाइट पसंद तो करता है, लेकिन दोपहर के सनलाइट से इसे बचाना है। मॉर्निंग के सनलाइट में आप दीजिए, सुबह नौ दस से लेके आपका दोपहर एक बजे तक सनलाइट जहाँ पे आता हो वहाँ पे आप रखिए, तो बहुत बढ़िया ये ग्रो करेगा। और इसको दो तीन जगह पे लगा के रखिए, क्योंकि एक जगह पे अगर ये मर जाता है तो दूसरे जगह पे आपका प्लांट बच जाता है दोस्तों, और वहाँ से आप फिर ढेर सारा बना लेते हो। इसका वेरीगेटेड वैरायटी भी आता है, जहाँ पे पत्तों में वाइट वाइट रहता है, वाइट ग्रीन मिक्स रहता है, और वो और प्यारा दिखता है। वो थोड़ा कॉस्टली आता है दोस्तों, वो मैं ढूंढ रहा हूँ। और ये नॉर्मल वैरायटी है। इसका देखिए फ्लावर का कलर आपको दिखेगा, ये आपका रानी कलर है, पिंक कलर बोल सकते हैं, और येलो भी इसका आता है और बहुत बढ़िया दिखता है दोस्तों। एक साथ जब बहुत सारा फूल आता है इसमें, तो ये बारिश के महीने में भी आपको फूल देगा, लेकिन बारिश के महीने में डायरेक्ट रेन से इसे थोड़ा बचाना है। अगर ज़्यादा रेन वाटर इस पर गिरता है तो आप इसे छुपा लीजिए, क्योंकि सड़ने का ख़तरा रहता है। और विंटर में भी ये बहुत बढ़िया चलता है दोस्तों। और बारिश में इसे थोड़ा बचाना ठीक रहता है। अगर आप बचा लेते हो तो फिर ये कंटिन्यू करता है सालों साल, और आपके गार्डन में बहुत प्यारा प्यारा फूल देता है दोस्तों। और दोस्तों अप्रैल का टाइम इसका cutting लगाने का बहुत बढ़िया टाइम है। और देखिए अगर आप इसका छः पाँच इंच का cutting लेते हैं और रूट हार्मोन में लगाते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है। एक बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जब आप cutting लगाते हो तो पानी ज़्यादा नहीं देना है आपको, और बालू मिट्टी लेना है। ये देखिए रूट इसका बहुत सॉफ्ट रहता है दोस्तों, और ये छाँव में रखना है आपको, धूप में नहीं रखना है जब आप cutting लगाते हो। तो कुछ ही दिनों में इसमें रूट आ जाता है और आपका नया प्लांट बन जाता है, और ये दूसरे जगह पे आप लगा सकते हो। ये लगाने के लिए दोस्तों रेडी है। और इसका गमले का मिट्टी भी देखिए दोस्तों, देखिए बालू मिट्टी जो बोलते हैं, देखिए हाथ में मैं लेके दिखा रहा हूँ। ये देखिए बालू मिट्टी है, और बालू मिट्टी कैसा होता है बहुत सारे लोग पूछते हैं। और इस मिट्टी में इसका रूट ग्रोथ बहुत अच्छा आता है और पानी भी ड्रेन आउट हो जाता है दोस्तों। और पॉट के नीचे आपका ड्रेनेज होल बहुत सारा रहना चाहिए, तो ये मरता नहीं है आसानी से। जिन लोगों को ये प्लांट चाहिए और नर्सरी में नहीं मिल रहा है तो मेरे से ले सकते हैं। मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा प्लांट है तो मैं आप लोगों को दे सकता हूँ। मेरा व्हाट्सएप नंबर देखिए नीचे डिस्प्ले हो रहा है, तो वहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं फास्ट आपको रिकमेंड करूँगा लोकल नर्सरी से। लोकल नर्सरी से अगर ये मिलता है तो आप अभी ले सकते हैं। बहुत सारे लोगों को ये अवेलेबल नहीं हो पाता है, वहाँ पे नर्सरी पे नहीं मिलता है, तो वो लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये सकुलेंट प्लांट है तो ट्रांसपोर्टिंग में, ट्रांजिट में मरेगा नहीं। तो दोस्तों, मेरा लोकेशन उड़ीसा है। और एक रिक्वेस्ट है, व्हाट्सएप पे मेरा मैसेज कीजिएगा, कॉल नहीं कीजिएगा। दिन में बहुत सारा कॉल आता है और मैं रिसीव नहीं कर पाता हूँ, इसलिए माफ़ी चाहूँगा। आप मैसेज कर दीजिए, जब टाइम होगा मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा दोस्तों, और जितनी जल्दी हो सके आपको रिप्लाई करूँगा। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके लिखिएगा। अगर आपके पास भी ये प्लांट है और वेरीगेटेड वैरायटी है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।